Madhya Pradesh में विजयपुर और बुधनी में विधानसभा उपचुनाव होने वाले हैं और BJP दोनों उपचुनाव की तैयारियों में जुटी है। बुधनी में सौगातों की झड़ी लगाने के बाद आज BJP सरकार मिशन विजयपुर उपचुनाव पर लग गई है। आज मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव और BJP के प्रदेश अध्यक्ष VD Sharma श्योपुर, मुरैना और ग्वालियर के दौरे पर रहेंगे। BJP प्रदेश अध्यक्ष VD Sharma ने IBC24 से बातचीत में कहा कि BJP चुनाव के लिए नहीं, विकास के मुद्दे पर प्रतिबद्ध रही है। पहले से विजयपुर में तैयारियां चल रही है। वहीं हरियाणा चुनाव में मिली जीत और ईवीएम को लेकर कांग्रेस के आरोप पर VD Sharma ने क्या पलटवार किया है, सुनवाते हैं आपको।
भारतीय जनता पार्टी केवल चुनाव के लिए नहीं जुटती है, विकास के प्रति भारतीय जनता पार्टी का नेतृत्व हमारी सरकार हमेशा प्रतिबद्ध रही है। इसलिए विजयपुर का उपचुनाव है तो नेचुरली वहाँ आज से नहीं, बहुत पहले से और पूरे Madhya Pradesh के अंदर भारतीय जनता पार्टी तो समग्र विकास की बात करती है। तो विजयपुर में आज तेंदू पत्ता संग्राहक भाई और बहनें, उनके लिए भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने जो सौगातें दी हैं, आज माननीय मुख्यमंत्री जी, हमारे कैबिनेट के मंत्री सभी लोग वहाँ रहने वाले हैं।
तो आप सुन रहे हैं BJP की प्रदेश अध्यक्ष Madhya Pradesh के VD Sharma को। आ, आपको बता दें कि आज अलग अलग जिलों के दौरे पर रहेंगे और उनके साथ सीएम डॉक्टर मोहन यादव भी रहेंगे। और IBC24 से खास बातचीत में BJP के प्रदेश अध्यक्ष VD Sharma ने कांग्रेस पर निशाना साधा। कल जिस तरह से ऐतिहासिक जीत दर्ज की है हरियाणा में BJP ने और उसको लेकर कांग्रेस ने जो सवाल उठाए हैं ईवीएम पर, उस पर पलटवार भी किया।